नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम discuss कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में हुए 2019 में Language Teacher Commission के पेपर को। और बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये मांग थी कि जो पिछले वर्ष 2019 में जो पेपर हुआ था लैंग्वेज टीचर का, उसका क्वेश्चन पेपर आपके सामने मैं रखूँ। तो आज हम discuss करेंगे इसमें जो 2019 में पेपर हुआ है उसके बारे में। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। तो देखिए दोस्तों, इसमें पूरे के पूरे जो प्रश्न हैं वो 170 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो ये सबसे पहले आपको हिंदी लिटरेचर के प्रश्न पूछे जाएंगे, उसके बाद कुछ हिंदी ग्रामर है, उसके बाद जो टीचिंग साइकोलॉजी है उससे पूछा जाएगा, और साथ ही साथ इंग्लिश वगैरह वगैरह जो भी हैं वो हम देखेंगे इसमें। तो जो पहला प्रश्न है देखिए, ये हिंदी साहित्य से ही पूछा गया है, परमात्म प्रकाश किसकी रचना है? तो ये जो रचना है देखिए, विकल्प नंबर बी मैंने यहाँ पर टिक भी कर दिया है, तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी योगिंदु। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, अपभ्रंश शब्द सर्वप्रथम किस विद्वान ने प्रयुक्त किया था? तो ये वाला जो प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी पतंजलि। तो पतंजलि ने महाभाष्य में अपभ्रंश शब्द का पहला जो इन्होंने इसको प्रयुक्त किया था, इस शब्द को, अपभ्रंश शब्द का प्रयोग। ठीक है, तो ये वाले जो भी प्रश्न अभी आ रहे हैं देखिए, इन वाले प्रश्नों को आप Hindi sahitya warta चैनल में देख सकते हैं, जो हमारा ugc net की हम वहाँ पर तैयारियां करवाते हैं, और उसमें ये सारी की सारी चीज़ें हमने discuss की हुई हैं, जो आपका यूनिट दो है उसमें हिंदी साहित्य इतिहास के अंतर्गत। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, कुवलयमाला कथा के रचनाकार कौन थे? तो इसके जो रचनाकार हैं देखिए उद्योतन सूरी है, और कुवलयमाला कथा क्या है, ये एक गद्यात्मकता वाली रचना है, गद्य रचना है ये। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, खड़ी बोली, ब्रज बुंदेली, हरियाणवी बोलियां किस उपभाषा से हैं? तो यह आपका पश्चिमी हिंदी, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, शुक्ल जी ने साहित्य इतिहास में काल विभाजन किस आधार पर किया है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन जो है वो किसके आधार पर है, प्रवृत्ति के आधार पर है। ठीक है, तो विकल्प नंबर बी होगा सही उत्तर। गेय पदों की परंपरा हिंदी में किससे प्रारंभ हुई? तो ये हुई थी सिद्धों से, विकल्प नंबर बी। अगला प्रश्न है देखिए, भक्तिकाल के काव्य का नेतृत्व समाज के किस वर्ग ने किया? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए, ये क्या था, निम्न वर्ग के लोगों ने ही भक्ति का जो काल काव्य का जो नेतृत्व इन्होंने किया था। नेक्स्ट है देखिए, इंद्रावती और अनुराग बांसुरी किसकी रचनाएं हैं? ये है नूर मोहम्मद की, और ये किस तरीके की रचना है देखिए, सूफी रचनाएं हैं ये। ठीक है, आलवार भक्तों के पद किस भाषा में हैं? तो ये है तमिल में। ठीक है, इसके बाद है देखिए, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाके अंग अंग वास समानी। तो ये किसकी पंक्तियां हैं? ये हैं रविदास जी की, या फिर रैदास भी के नाम से भी इनको जाना जाता है। प्रश्न संख्या ग्यारह देख लेते हैं, मृगावती किस सूफी कवि की रचना है? तो ये है कुतुबन। तो देखिए जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं सीधे टू द पॉइंट प्रश्न पूछे गए हैं, इसमें ज़्यादा कोई टफ पेपर आपसे नहीं पूछा जाता है। सिंपली आपने अपना बेसिक को ही इसमें क्लियर करना है। आप चाहें तो Hindi sahitya warta चैनल के साथ आप जुड़ सकते हैं। अपना अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें Hindi sahitya warta चैनल में आपको उपलब्ध करा दी जाएंगी आपकी परीक्षा से पहले पहले। नेक्स्ट है देखिए, गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? तो ये थे जयदेव। तुलसी रचित सबसे छोटी रचना कौन सी है? तो तुलसीदास की सबसे छोटी रचना है रामलला नहचू। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, किस काव्यधारा के रीतिकालीन कवि आचार्य भी हैं? तो ये हैं आपके रीतिबद्ध। किस आलोचक ने रीतिकाल को कलाकाल कहा है? तो देखिए विकल्प हैं गार सदतासी, रामकुमार वर्मा, हजारी प्रसाद द्विवेदी और नामवर सिंह। तो इस वाले प्रश्न का जो सही उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि रीतिकाल को कलाकाल नाम दिया था रमाशंकर शुक्ल रसाल जी ने। ठीक है, तो यहाँ पर रामकुमार वर्मा है, तो ये वाला प्रश्न जो है वो गलत है, इसमें रमाशंकर शुक्ल रसाल होना चाहिए था। नेक्स्ट है देखिए, ललित ललाम रसराज तथा छंदसार पिंगल किसकी रचनाएं हैं? तो ये हैं मतीराम जी की। ठीक है, कहत नटत रिजत खिजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत हैं नैनन ही सो बात। तो ये वाली पंक्तियां हैं बिहारी सतसई से ली गई हैं और इसके जो रचनाकार हैं देखिए वो हैं बिहारी लाल। नेक्स्ट है, हिंदी में कुंडलिया छंद का सर्वाधिक सफल प्रयोग किसने किया? तो ये किया था गिरिधर जी ने। ठीक है, प्रश्न संख्या उन्नीस से देखिए, शुक्ल जी ने हिंदी का प्रथम प्रौढ़ गद्यकार किसे माना है? तो ये मानते थे रामप्रसाद निरंजनी जी को। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, इनमें से हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो जो पहला उपन्यास है देखिए वो है परीक्षा गुरु। तो परीक्षा गुरु किसके उपन्यास का नाम है? ये है लाला श्रीनिवास दास जी का। नेक्स्ट प्रश्न है इक्कीसवां, इनमें से कौन सा उपन्यास भारतेंदु का नहीं है? तो ये वाले प्रश्न में भी देखिए हमीर हट और भाग्यवती ये दोनों क्या हैं? ये भारतेंदु हरिश्चंद्र के नहीं है। जबकि जो हमीर हट है देखिए ये एक प्रबंध काव्य है और इसके जो रचनाकार हैं कवि चंद्रशेखर। ठीक है, जबकि भाग्यवती जो उपन्यास है ये किसका है? ये है श्रद्धाराम फिलौरी जी का। ठीक है, तो इसमें से भी ये प्रश्न भी गलत है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कौन थे? ये थे प्रताप नारायण मिश्र जी। थियोसोफिकल सोसाइटी का काम भारत में किसने आगे बढ़ाया? तो देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी को जो न्यूयॉर्क में तो मैडम ब्लावस्की थे, लेकिन भारत में मिस एनी बेसेंट ने ही इसको आगे बढ़ाया है। विकल्प number A will be the right answer. ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर हुआ है? तो ये हम सब लोग जानते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम के आधार पर। नेक्स्ट है देखिए, प्रिय प्रवास और वैदेही वनवास किसके प्रबंध काव्य हैं? तो देखिए यहाँ से एक चीज़ हमें क्लियर हो रही है कि ये किस प्रकार किस प्रकार की रचनाएं हैं, प्रबंधात्मक कृतियां हैं, प्रबंध काव्य हैं, और ये हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी की।
नेक्स्ट देखिए, भैरवी, वासवदत्ता, कुणाल, युगधारा किसकी रचनाएं हैं? तो ये हैं सोहनलाल द्विवेदी जी की। क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हों, किसकी पंक्ति है? तो ये देखिए विकल्प नंबर बी रामधारी सिंह दिनकर जी। तो प्रश्न संख्या 27 का उत्तर क्या होगा? विकल्प नंबर बी। तो इनकी कविता है देखिए शक्ति और क्षमा, उससे ये पंक्तियां ली गई हैं। नेक्स्ट है कामायनी में कुल कितने सर्ग हैं? तो कामायनी में है कुल अठारह सॉरी पंद्रह सर्ग, और जिनके नाम मैंने आपको पीछे अपनी वीडियो में बता दिए थे। अगर आप चाहते हैं कि आप लैंग्वेज टीचर की तैयारियां अच्छे से करना चाहते हैं तो आप Hindi sahitya warta चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। कामायनी के जो पंद्रह सर्ग हैं उनको याद करने की ट्रिक मैंने अपनी वीडियो में बताई हुई है, कामायनी में आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए पंत को उनकी किस रचना पर ज्ञानपीठ दिया गया? तो सुमित्रा नंदन पंत जी को देखिए जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, ये मिला इनकी कृति चिदम्बरा पर। ठीक है, तो सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार भी सुमित्रा नंदन पंत जी को ही मिला है, ये मिला था 1968 में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए जूही की कली के रचनाकार कौन हैं? तो ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, और 1916 में इन्होंने इसको लिखा था, जो आपकी जूही की कली है इनकी रचना है। और ये किस में है देखिए, ये है परिमल में, जो इनका काव्य संग्रह परिमल है उसमें ये संकलित है। ठीक है, मिट्टी की बात धरती मैं उस जनपद का कवि हूँ, किसकी रचनाएं हैं? तो ये हैं त्रिलोचन की। तो त्रिलोचन का देखिए वास्तविक नाम क्या था? वासुदेव सिंह इनका वास्तविक नाम था, और अवध का किसान कवि भी इनको कहा जाता है, और ये कहा था गजानन माधव मुक्तिबोध ने इनको। ठीक है, त्रिलोचन को। नेक्स्ट देखिए भारत में लखनऊ में प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये हुई थी 1936 में, विकल्प नंबर बी। प्रगतिवाद के अंतर्गत कौन सा विचार मान्य नहीं है? तो विकल्प नंबर सी होगा रूपवाद, जबकि यथार्थवाद, पदार्थवाद ये क्या थे? ये प्रगतिवाद के अंतर्गत मान्य हैं। नेक्स्ट देखिए तार सप्तक के संपादक कौन रहे? तो तार सप्तक का संपादक अज्ञेय जी हैं, और इन्होंने तार सप्तक का प्रकाशन कब किया था? 1943 में। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रयोगवाद का जन्म किस वैश्विक घटना से प्रभावित था? तो यह था द्वितीय विश्व युद्ध से नरसंहार। नई कविता को स्थापित करने वाली पत्रिका नए पत्ते के संपादक कौन थे? ये थे रामस्वरूप चतुर्वेदी और लक्ष्मीकांत वर्मा। संशय की एक रात, वनपा की सुनो, बोलने दो चीड़ को किसकी रचनाएं हैं? तो ये हैं नरेश मेहता जी की। आगे है संसद से सड़क तक कल सुनना मुझे किसकी रचनाएं हैं? तो बहुत महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, सुदामा पांडे धूमिल जी इसके रचनाकार हैं। दक्षिणी गद्य की प्रथम रचना मिराजुल आशकीन के लेखक कौन थे? तो ये था देखिए ख्वाजा बंदे नवाज गेसुदराज। ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या चालीस है देखिए हिंदी का पहला साप्ताहिक समाचार कौन सा था? तो ये थे ये था उदंत मार्तंड। सुधाकर समाचार पत्र के संपादक कौन थे? विकल्प नंबर सी है देखिए तारा मोहन मैत्र।
नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, भ्रूण हत्या निबंध निम्न में से किसने लिखा था? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने देखिए अन्य जो निबंध लिखे हैं भ्रूण हत्या के अलावा, इनके जो निबंध है देखिए नाटकों का इतिहास, लेवी प्राण लेवी, कश्मीर कुसुम और उदय पुरोदय, कालचक्र इत्यादि जो है इनके प्रमुख महत्वपूर्ण निबंध, अन्य जो निबंध हैं, ठीक है, भारतेंदु के। नेक्स्ट है देखिए, मजदूरी और प्रेम, कन्यादान तथा सच्ची वीरता निबंधों का लेखक कौन है? तो ये हैं अध्यापक पूर्ण सिंह, ठीक है, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। शुक्लोत्तर युग का श्रेष्ठ निबंधकार ये है विकल्प नंबर सी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। परीक्षा गुरु उपन्यास के लेखक ये मैंने पहले भी आपको बता दिया, लाला श्रीनिवास दास जी हैं, ठीक है। कितने पाकिस्तान किसका उपन्यास है? कमलेश्वर जी का। तो देखिए जितने भी प्रश्न आ रहे हैं सीधा ही पूछा जा रहा है कि कौन सी किसकी रचना है। तो लिटरेचर वाले भाग में आपने क्या करना है कि सिंपली आपने जितनी भी रचनाएं हैं उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी होना आपको ज़रूरी है कि किसने कौन कौन से निबंध लिखे हैं, कौन से उसकी कहानियाँ हैं, कौन से उसके नाटक हैं या उपन्यास हैं। इसी तरीके से ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ज़्यादा डीप नहीं पूछा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए, आपका बंटी तथा महाभोज के रचयिता कौन हैं? तो यह है मन्नू भंडारी। रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन हैं? मुंशी इंशाअल्लाह खां। प्रेमचंद का पहला कहानी संग्रह सोजे वतन किस सन में प्रकाशित हुआ? तो ये होता 1907 में जमाना पत्रिका में, ठीक है। हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि किस पत्रिका में, तो जमाना पत्रिका में ये प्रकाशित हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, भीष्म साहनी, भैरव प्रसाद गुप्त, यशपाल किस विचारधारा के पोषक थे? तो ये थे आपके विकल्प नंबर बी, मार्क्सवादी। प्रश्न संख्या 49 एक बार देख लीजिए, जो, जो सोचे वतन था इनका, ये अंग्रेज सरकार द्वारा जब्त किया गया था, ये भी इस पर पूछा जाता है कई बार, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किस विद्यान विद्वान की मान्यता है कि नाटक का उदय कठपुतली नृत्यों से हुआ है? तो डॉक्टर पिशल। मोहन राकेश के नाटक आषाढ़ का एक दिन का नायक कौन है? तो इसका जो नायक है देखिए कालिदास है। दीपदान, पृथ्वीराज की आंखें, रेशमी टाई एकांकी किसके हैं? यह है रामकुमार वर्मा जी के। देखिए दीपदान, पृथ्वीराज की आंखें और रेशमी टाई किस विधा की रचनाएं हैं? एकांकी की। तो प्रश्न से प्रश्न बनता है, ये भी हमें पता होना चाहिए कि एक प्रश्न से आप दूसरे प्रश्न को कैसे बना सकते हैं। भाषा के तीन रूप व्यक्तिक, सामाजिक, सामान्य किस भाषा वैज्ञानिक ने स्वीकार किए हैं? तो यह है सोस्यूर, ठीक है। अमानक भाषा कब मानक बन जाती है? देखिए विकल्प सामाजिक स्वीकृति पाकर और व्याकरण सम्मत होकर। तो इसमें जो बी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट होना चाहिए, क्योंकि व्याकरण सम्मत जब कोई भाषा होती है तभी वह क्या मानी जाती है, मानक मानी जाती है, ठीक है। भाषा विज्ञान में रूप विज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन होता है? तो यह आपका शब्द। स्वनों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? यह है विकल्प नंबर बी, शब्द। तो देखिए अब जो है आपका व्याकरण जो भाग है वो शुरू हो गया है कि आपके व्याकरण से भी प्रश्न पूछे जाने लगे हैं। अमीर खुसरो की पहेलियाँ, मुकरियाँ आदि किस भाषा में है? तो ये हैं खड़ी बोली में। पिंडार ने किस विधा में साहित्य रचना की? गीत में।
नेक्स्ट है देखिए प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स किसकी रचना है? तो ये आपका काव्यशास्त्र जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र है उससे प्रश्न लिया गया है। यह है विकल्प नंबर सी वर्ड्सवर्थ। ब्लैकमूर काव्य भाषा में किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? तो ये मानते हैं व्यंग्य और विरोधाभास। ठीक है, एरिस्टोटल के अनुसार त्रासदी में कवि का अनु, किसका अनुकरण करता है? तो ये करता है कार्यरत मनुष्य का। ठीक है, हॉरेस की रचना को व्यवस्थित कर आर्स पोइटिका नाम किस विद्वान ने दिया? तो ये दिया था क्विंटिलियन ने, विकल्प नंबर ए। प्रश्न संख्या चौंसठ से सत्तर तक देखिए, अंग्रेजी हेतु हिंदी का जो परिभाषिक शब्द है वो चुनने को कहा गया है। तो इंग्लिश की देखिए जो परिभाषिक शब्दावली है वो भी इसमें पूछी जाती है LT Commission में। ठीक है, प्रश्न है देखिए अटॉर्नी जनरल, इसको क्या कहा जाता है? महान्यायवादी। ड्राफ्ट फॉर अप्रूवल, अनुमोदनार्थ प्रारूप। ठीक है, एंडोर्समेंट, पृष्ठांकन, मेन हैंडीकैप, मुख्य बाधाएं। देखिए प्रोटोकॉल है तो नयाचार या नवाचार। ठीक है, नेक्स्ट देखिए असेंबलर, तो इसका मतलब है अभियोजक, प्रोसेसर मतलब परिष्कारक। नेक्स्ट देखिए फिर से एक बार जो हमारा व्याकरण है उसको वहां से प्रश्न पूछा गया है, छेकानुप्रास में किस तरह के वर्णों की दोहराई होती है? तो ये आपका व्यंजन। जहां उपमेय में उपमान की कल्पना की जाए वहां कौन सा अलंकार होता है? तो यह है आपका उत्प्रेक्षा। किस छंद में दोहा और रोला छंदों का मेल होता है? विकल्प नंबर ए कुंडलियां। 22 से 26 वर्णों के छंदों को क्या नाम दिया गया है? तो ये उसको कहा जाता है सवैया। तो वियोग श्रृंगार के कितने भेद माने गए हैं? तीन भेद। कौन कौन से हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, रस का अनुभव कौन करता है? तो रस का अनुभव करता है पाठक या दर्शक, या इसको कह सकते हैं श्रोता। नेक्स्ट है व्यंजना शब्द शक्ति के कितने भेद माने जाते हैं? दो। जिस रचना में पूर्वापर संबंध नहीं रहता उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं मुक्तक काव्य। शरणागत में कौन सा समास है? यह आपका तत्पुरुष समास। यथाक्रम कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास। तो देखिए समास के ऊपर भी हमने पूरा के पूरे दो लेक्चर तैयार किए हुए हैं और साथ ही संधि के ऊपर भी Hindi sahitya warta चैनल में आपको लेक्चर मिल जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए गिरेंद्र का उचित संधि विच्छेद क्या है? गिरी प्लस इंद्र। ठीक है, और ये गिरीन्द्र कैसे बनता है ये भी आपको हमारे लेक्चर में पता चल जाएगा कि किस तरीके से इनको किया जाता है। नेक्स्ट है देखिए गत्यवरोध का उचित संधि विच्छेद क्या है? गति प्लस अवरोध। प्रश्न संख्या तिरासी से पचासी तक कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा है? तो संज्ञा से भी प्रश्न पूछा गया है। देखिए सती का सतीत्व, जागना का जागरण और मिलना का क्या होगा? मिलाप होगा। प्रश्न संख्या छियासी है देखिए पेटीकोट गवर्नमेंट मुहावरे का उचित हिंदी रूपांतरण क्या है? तो यह है आपका घर में पत्नी का शासन होना। बीट ब्लैक एंड ब्लू मुहावरे का उचित हिंदी रूपांतरण क्या है? बुरी तरह पीटा जाना। धोती ढीली होना मुहावरे का उचित अर्थ क्या है? डर जाना। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, पंजे झाड़कर लिपटना मुहावरे का उचित अर्थ कौन सा है? तो ये है आपका देखिए बुरी तरह से पीछे पड़ना। अनिश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? जैसे उन्हें कुछ दे दो, कुछ से मता पता चल रहा है कि ये क्या है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, कि निश्चित नहीं है कि क्या दे दो, कितना दे दो। ठीक है, किस वाक्य में प्रश्नवाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ है? वहां कौन गा रहा है। ठीक है, मुख्य क्रिया और सहायक क्रिया ये दोनों किस क्रिया के अंतर्गत आती हैं? तो सही उत्तर होगा देखिए सामान्य। वह आगे गया में कौन सा क्रिया विशेषण है? तो ये आपका स्थानवाचक, एक स्थान से दूसरे स्थान गया ना, तो स्थानवाचक। नेक्स्ट देखिए, जो मांस नहीं खाता, अनेक शब्दों के लिए मतलब एक शब्द, तो क्या है, या एक वाक्य के लिए एक शब्द भी पूछे गए हैं इसमें। देखिए, जो मांस नहीं खाता उसे कहते हैं निरामिष। कृतज्ञ का अधोलिखित में विलोमार्थक शब्द कौन सा है? विलोम मतलब उल्टा शब्द क्या है? तो देखिए कृतज्ञ से होता है कृतघ्न, और बहुत बार ये वाला शब्द जो है पूछा ही जाता है। नेक्स्ट देखिए 96, अग्नि का तद्भव रूप क्या है? तो तद्भव है इसका आग, जबकि अग्नि क्या है? ये आग का तत्सम रूप है। ठीक है, नेक्स्ट है सभापति का स्त्रीलिंग क्या है? तो ये होगा सभा नेत्री। अतिवृष्टि में अधोलिखित में से उपसर्ग कौन सा है? उपसर्ग होता है जो शब्द के आगे लगाया जाता है, मतलब पहले लग जाता है, जैसे अतिवृष्टि, तो अति क्या है इसमें, पहले लग गया और वृष्टि बाद में आया, ठीक है ना, तो अति होगा इसमें आपका उपसर्ग। फिर है संचार या संप्रेषण का लक्ष्य क्या होता है? व्यवहार में बदलाव। तो देखिए कम्युनिकेशन के बारे में पूछा जा रहा है कि क्या होता है संचार, यह है व्यवहार में बदलाव। वाचन कर, करते समय दो केंद्रों के बीच के विराम को क्या कहते हैं? आई स्पैन या दृष्टि विराम। ठीक है, व्यक्तित्व का मूल्यांकन किसके प्रयोग से सर्वोत्तम रूप से किया जाता है? तो यह आपका देखिए प्रक्षेपीय परीक्षण, ठीक है, जिसको कहते हैं प्रोजेक्टिव टेस्ट। नेक्स्ट देखिए, एक पंद्रह वर्ष का छात्र उसी प्रकार का स्वेटर पहनने का शौकीन है जो उसकी शिक्षिका द्वारा पहना जाता है। इस प्रकार का व्यवहार क्या कहलाता है? विकल्प नंबर बी है देखिए पहचान। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, एक अच्छे शिक्षक को किसमें अधिक रुचि दिखानी चाहिए? ट्यूशन, स्व अध्ययन, अपने छात्र को के ज्ञान स्तर में वृद्धि। तो स्व अध्ययन भी उसको होना चाहिए और दूसरा अपने छात्र के ज्ञान स्तर में वृद्धि भी करनी चाहिए, तो ये दोनों चीज़ें होंगी उसमें। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या है? छात्रों को अनुशासित बनाना, समाज सुधार, छात्रों को शिक्षकों के अनुयायी बनाना, या फिर छात्रों की अंतर्निहित क्षमताओं को विकसित करना। तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा कि छात्रों की जो अंतर्निहित क्षमताएं हैं उनको विकसित करना है, बाहर निकालना है। ठीक है, तो 104 का डी। 105 प्रश्न नंबर है देखिए, गांधी जी ने बुनियादी शिक्षा के अंतर्गत उद्देश्यपूर्ण सृजनात्मक क्रिया को अधिक महत्व दिया है। निम्नलिखित में से कौन सी उद्देश्यपूर्ण सृजनात्मक क्रिया कहलाई जा सकती है? यह आपकी काशीदाकारी। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या 106, शिक्षा की स्वतः शोध विधि का अग्रगामी कौन था? तो ये था देखिए आपका आर्मस्ट्रॉन्ग, तो इनमें से कोई नहीं होना था। ठीक है, विकल्प नंबर डी होगा प्रश्न संख्या 106 का। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, देखिए प्रश्न संख्या 107 है, भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाने में अति महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? तो ये है देखिए लॉर्ड मैकाले, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, शिक्षा केवल तब तक ही सार्थक होगी जब वह होगी छात्र केंद्रित। ठीक है, पाठ आयोजन के लिए निम्न में से सर्वप्रथम क्या आवश्यक है? उद्देश्यों का निर्धारण करना। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा में शामिल नहीं है? तो यह आपका देखिए मैच्योरेशन, परिपक्वन। ठीक है, नेक्स्ट है, अति गहन और निर्णायक समाजीकरण किस दौरान होता है? तो यह था आपका विकल्प नंबर बी, किशोरावस्था। तो देखिए आपने जो बीएड के दौरान जो भी पुस्तकें खरीदी थी साइकोलॉजी की, तो वही इसके लिए क्या है, बेहद उपयोगी साबित होंगी। अगर आप उनको अच्छे से पढ़ेंगे तो ये वाला जो जो भी पूछा गया है वो आपको ईजी हो सकता है क्लियर। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, कौन हमारी अधूरी इच्छाओं का भंडार गृह है? तो यह है इड। ठीक है, नेक्स्ट है, अध्ययन का अंतः केंद्रीय सिद्धांत किसके द्वारा संवर्धित किया गया है? तो ये था आपका गेस्टाल्टवादियों के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है, गीतिका कौशलों में अध्ययन क्षमता क्या कहलाती है? यह आपकी डिस्प्रेक्सिया। छह वर्ष का बालक बुद्धि लब्धि कसौटी में पचहत्तर स्कोर प्राप्त करता है तो उसकी मानसिक आयु कितनी होगी? बारह वर्ष। मानव व्यक्तित्व किसका परिणाम है? तो यह आपका अनुवांशिकता और पर्यावरण के मध्य अन्योन्य क्रिया। क्लियर है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, सृजनात्मकता सामान्यता किससे संबंधित है? यह अपसारी चिंतन। एक सौ अठारहवां प्रश्न है देखिए, वर्तमान व्यावसायिक शिक्षा प्रणाली में किस आयोग ने बड़ी कमजोरी दर्शाई? विकल्प नंबर बी, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग। N C T E was established in which year? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर सी, 1973 में। और एन सी टी ई की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है कि क्या है, यह है national council for teaching education. ठीक है, टीचर एजुकेशन, तो इसके बारे में भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, एजुकेशनल प्लानिंग, तो शैक्षिक योजना क्या है? शिक्षा का सर्वोत्तम उपयोग, सीमित संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग, तो दोनों ही हो, दोनों ही इसमें क्या होंगी, ये शैक्षिक योजनाएं हैं। नेक्स्ट देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात की दृष्टि से क्रम है, तो विकल्प नंबर डी दसवां। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में कुल विधानसभा निर्वाचित क्षेत्र कितने हैं? तो ये है आपके विकल्प नंबर बी देखिए टेन। झांझर धार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो देखिए अब हिमाचल प्रदेश का जो जीके है उससे भी प्रश्न पूछे गए हैं। बेसिक जीके पूछा जा रहा है कि जो जो भी चीज़ें हैं उनसे ही, ऐसा नहीं कि बिल्कुल डीप जाके आपको पूछा गया है। ठीक है, तो झांझर धार है आपके बिलासपुर में। यशपाल हिमाचल प्रदेश के किस वर्तमान जिले के सुप्रसिद्ध हिंदी लेखक हैं? तो देखिए एक हिंदी का विद्यार्थी होने के नाते और हिमाचल से संबंध रखने के नाते बहुत कम साहित्यकार हुए हैं और इनकी जानकारी हमें होना ज़रूरी है। तो यशपाल कहाँ के थे? हमीरपुर के थे। कालेश्वर मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? यह आपका कांगड़ा। कामरू एक सुप्रसिद्ध स्थल हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? किन्नौर में। पार्वती हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? ब्यास नदी की। नेक्स्ट देखिए, कौन सा हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है? तो देखिए, इसमें कुगटी है, काला टोप है और माजाथल है, लेकिन इनमें से कोई नहीं ही इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि सबसे जो छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है वो शिल्ली है, जो आपके सोलन में है। ठीक है, लगभग एक पॉइंट कुछ वर्ग किलोमीटर में यह आता है। नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश का प्रथम पारंपरिक हेरिटेज शहर, तो ये है मंडी। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम अनुसूचित जाति की जनसंख्या है? लाहौल और स्पीति। निम्नलिखित में से कौन लोकप्रिय रूप से एलोरा ऑफ द हिमाचल कहा जाता है? तो ये प्रश्न भी पूछा जाता है, बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है। तो यह आपके मसरूर के शैलीकृत मंदिर। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्रथम लोकसभा में निर्विरोध निर्वाचित हुआ था? आनंद चंद। ठीक है, बिलासपुर राजसी राज्य की मूल राजधानी, तो ये थी नैना देवी। अगला प्रश्न है देखिए, भाखड़ा बांध का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? 1948 में। हिमाचल प्रदेश का सर्वाधिक औद्योगिकृत जिला कौन सा है? तो ये आपका जिला सोलन। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 136 से देखिए, उपनिवेश काल के दौरान ब्रिटिश पूंजी मुख्यतः किस में निवेशित थी? ये थी विकल्प नंबर सी, कृषि। भारत के किस नगर या शहर में मोहम्मद अली जिन्ना के नाम का टावर या मीनार है? तो यह विकल्प नंबर डी देखिए, गुंटूर। किसने अपना अंतिम लक्ष्य प्रत्येक आंख से प्रत्येक आंसू को पहुंचना है ऐसा घोषित किया था? तो ये किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, जैन धर्म की पवित्र पुस्तकों के लिए कौन सा संग्रहित पद प्रयुक्त होता है? तो ये आपका अंग। निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम विदेशी पर्यटक था? तो ये थे मेगस्थनीज। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, कौन वेद यात्री का भाग, सॉरी, कौन वेद त्रयी का भाग नहीं है? तो सही उत्तर होगा आपका अथर्ववेद। रजिया सुल्तान किस दिल्ली सुल्तान की पुत्री थी? ये थी इल्तुतमिश की। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए 143, किस मुगल शासक ने इबादत खाना नामक सभागृह बनवाया था? यह था अकबर। अगला है देखिए, रूल ऑफ लॉ निम्नलिखित में से किसकी विशेषता है? यह ब्रिटेन की। भारतीय संविधान में सामाजिक न्याय का उद्देश्य कहाँ पर दिया गया है? यह प्रस्तावना में। एक सौ छियालीसवां प्रश्न देखिए, कौन सी याचिका व्यक्तिगत स्वतंत्रता का बचाव करती है, बचाव कहलाती है? बंदी प्रत्यक्षीकरण। ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा? सही होगा। ये पॉलिटिकल साइंस से भी कुछ एक प्रश्न पूछे गए हैं। नेक्स्ट देखिए, किस सदन में सदन का अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं है? तो ये है राज्यसभा। चंद्र ग्रहण के दौरान निम्नलिखित में से कौन केंद्र में रहता है? यह है पृथ्वी। दो जल निकायों को जोड़ने वाली पतली पट्टी क्या कहलाती है? यह है इस्थमस। निम्नलिखित में से किसके लिए वायुमंडलीय वाष्प पारदर्शी है? आगत सौर विकिरणें। हैजा, अतिसार और पीलिया किस कारण फैलता है? तो ये आपके जल प्रदूषण के कारण फैलते हैं।
नेक्स्ट है देखिए एक सौ बावनवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जाति समूह आर्य कहलाता है? तो यह आपका नॉर्डिक। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, नाथुला स्थित है, तो यह है सिक्किम में। बॉक्साइट जिसका एक महत्वपूर्ण अयस्क है, तो यह इनमें से कोई नहीं। उपग्रहीय संचार में कौन से विद्युत चुंबकीय विकिरण प्रयुक्त होते हैं? यह आपके माइक्रोवेव। प्रश्न संख्या एक सौ छप्पन, अवर्धित एवं आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो यह है आपका कॉन्केव मिरर, जिसको अवतल दर्पण भी कहा जाता है। कौन सा अच्छा विद्युत चालक है? ग्रेफाइट। ये प्रश्न भी बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है और अवतल दर्पण वाला भी, ठीक है, तो इनको एक बार जरूर देख लें आप। लॉक जो इसकी एक रोगात्मक स्थिति है, ठीक है, तो यह है देखिए आपका टिटनस। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, कौन सी अथॉरिटी या प्राधिकार केंद्रीय करों में राज्य का हिस्सा निर्धारित करती है? यह है वित्त आयोग। बीएसई सेंसेक्स में कितनी कंपनियां शामिल हैं? पंद्रह, पच्चीस, तीस, पैंतीस, तो इनमें से कोई नहीं। तो इसमें कितनी होती है देखिए, कितनी कंपनियां शामिल हैं? तीस, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ इकसठवां, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? ठीक है, तो इनमें से कोई नहीं, क्योंकि उन्नीस सौ तैंतालीस, उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ चौवन और इनमें से कोई नहीं। तो विकल्प नंबर एक सौ इकसठ का देखिए विकल्प नंबर डी क्या होगा, सही उत्तर होगा, क्योंकि जो आरबीआई ये देखिए इसका जो राष्ट्रीयकरण हुआ है वो हुआ नाइनटीन फोर्टी एट, फोर्टी नाइन में, सॉरी एक, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। क्लियर है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, एक बालक के साथ जा रही महिला को दूसरी महिला ने उसके बीच संबंध के बारे में पूछा, तो महिला ने प्रत्युत्तर दिया कि मेरे मामा और उसके मामा के काका दोनों एक ही हैं, तो उस महिला का बालक से क्या संबंध है? तो यह चाची और भतीजा। ठीक है। फिर है इकतीस दिन में महीन, इकतीस दिन के महीने में तीसरा गुरुवार सोलह को आता है, तो महीने का अंतिम दिवस कौन से दिन आएगा? यह है पांचवा शुक्रवार। बयालीस छात्रों की एक कक्षा में महेश का क्रम नीचे से सोलहवां है, तो उसका क्रम शीर्ष से क्या होगा? यह होगा आपका सत्ताईसवां। पैंसठवां प्रश्न है देखिए एक सौ पैंसठवां, दो हज़ार उन्नीस की आईसीसी वर्ल्ड कप के लिए कौन सी भारतीय कंपनी अफगानिस्तान की आधिकारिक प्रायोजक बनी है? तो यह है अमूल। कौन सा भारतीय न्यायाधीश हाल ही में कॉमनवेल्थ सेक्रेटरीट सेक्रेटरीट आर्बिल ट्रिब्यूनल्स के सदस्य रूप में नियुक्त हुआ है? तो यह है के एस राधाकृष्णन। तो देखिए यहाँ पर जो करंट अफेयर के क्वेश्चन थे वो उस वक्त के करंट अफेयर के थे, वो पूछे गए हैं। तो इस वक्त के लिए भी आपको करंट अफेयर भी थोड़ा सा इसके लिए पढ़ना पड़ेगा LT Commission के लिए। क्लियर है। भारत ने निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश से हाल ही में पीस कीपिंग सीआरपीएफ सैन्य दल को हटा लिया है? तो ये था Libya. Antonym of the word exhilaration is, तो इसका क्या होगा? डिजेक्शन। 169 है देखिए, इंग्लिश का ही है ये भी। Correctly spelled word is abridgement, A B R I D G E M E N T, विकल्प नंबर डी। और आखिरी जो प्रश्न है देखिए, इन स्पाइट ऑफ होगा इसमें, in spite of the fact that she is short tempered I like her. ठीक है, तो ये थे पूरे के पूरे जो 2019 में पूछे गए 170 प्रश्न LT Commission में। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कुछ कमी रह गई हो या किसी का उत्तर मुझसे गलत हुआ हो तो इस प्रश्न पत्र को आपके बीच में रखने का सिर्फ और सिर्फ इतना माध्यम था कि ताकि आपको पता चल जाए कि किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं और क्या इनका पैटर्न रहता है। थोड़ा बहुत बदलाव हो सकता है, लेकिन अधिकतर जो प्रश्न है वो इस तरीके से ही पूछे जाएंगे। अगर आपको इस प्रश्न की पीडीएफ चाहिए होगी तो आप मेरे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके साथ ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।